खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज का मुद्दा नहीं, आज की केवल जानकारी है और जानकारी ऐसी है कि उसकी जानकारी होना भी आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पर तमाम तरह के कयासों और तमाम तरह के बातों को फिर दरकिनार करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने अपना उत्तर प्रदेश का प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान कर दिया है और भूपेंद्र चौधरी, जो कि जाट बिरादरी के बड़े नेता के रूप में माने जाते हैं, उनको यहाँ पर उत्तर प्रदेश भाजपा की कमान सौंप दी गई है। और इसके लिए बाकायदा एक लेटर जारी करके जेपी नड्डा ने, जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने इसकी सूचना दी। अब अगर हम इस बात की चर्चा करें कि भूपेंद्र चौधरी, क्योंकि भूपेंद्र चौधरी वो नाम रहे कि जो निष्पक्षता के हिसाब से काम करते रहे, काम उनका ऐसे ही रहा, और साथ ही साथ अगर कहें तो बेदाग छवि के नेताओं के रूप में छवि बनाई है। अगर बात करें भूपेंद्र चौधरी की तो की अब तक की, तो उन्नीस सौ छियासठ में मुरादाबाद में जन्म हुआ, उसके बाद इक्यानवे में भाजपा ज्वाइन की, छियानवे से दो हज़ार तक मुरादाबाद से bjp के जिलाध्यक्ष रहे। एक प्रमुख बात, उन्नीस सौ निन्यानवे में मुलायम सिंह के खिलाफ संभल लोकसभा से चुनाव लड़े हैं, हालांकि हार गए थे। उसके बाद दो हज़ार दो से लेके दो हज़ार सात तक जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है वहां पर क्षेत्रीय महामंत्री रहे। उसके बाद दो हज़ार चार, दो हज़ार सात, दो हज़ार नौ और दो हज़ार अठारह तक वो क्षेत्रीय अध्यक्ष रहे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के। तो जो भूपेंद्र चौधरी जो नाम है ना, वो नाम ऐसा नाम है जो कि अलग हटके है। अलग हटके मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जहां पर एक तरफ जब भाजपा अध्यक्ष की बात चल रही थी, क्योंकि स्वतंत्र सिंह जो कि प्रदेश अध्यक्ष थे पहले, वो हाल में ही प्रदेश सरकार के दूसरे कार्यकाल में, योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल में जल शक्ति मंत्री बनाए गए और भारतीय व्यवस्था के अनुरूप ही यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी व्यवस्था कर रखी है और उस व्यवस्था के तहत एक पद पर एक ही आदमी रहेगा। अगर आप कैबिनेट मंत्री बन गए हैं तो निश्चित रूप से जो आपका दूसरा पद है वो आपको छोड़ना पड़ेगा। जिसके चलते अभी हाल में ही उत्तर प्रदेश भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और वर्तमान में कैबिनेट मंत्री स्वतंत्र सिंह ने इस्तीफा दे दिया था प्रदेश अध्यक्ष पद की बात। उसके बाद से लगातार ये चर्चा चल रही थी कि भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार चौबीस चुनाव को लेकर क्या रणनीति बनाती है और किसको यहाँ पर प्रदेश की कमान सौंपती है। हालांकि चर्चा की आई थी कि कोई नेता ब्राह्मण वर्ग से बनेगा, चाहे वो श्रीकांत शर्मा की बात कर लें, चाहे पूर्व डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा की बात कर लें, या कन्नौज से भाजपा सांसद सुब्रत पाठक की बात चल लें, यहाँ पर चर्चा चल रही थी। और विजय बहादुर पाठक, उनकी चर्चा भी चल रही थी। तो वहीं पिछड़ा दलित वर्ग से माना जाता था कि केशव प्रसाद मौर्य को यहाँ पर दोबारा कमान सौंपी जा सकती है, या जो रामशंकर कठेरिया है उनको कमान सौंपी जा सकती है, विद्यासागर सोनकर को कमान सौंपी जा सकती है। पर यहाँ पर तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा फैसला लेते हुए भूपेंद्र चौधरी को यहाँ पर, जो कि जाट समुदाय के बड़ा चेहरा माने जाते हैं, उनको प्रदेश भाजपा की कमान सौंपी है। और भूपेंद्र चौधरी नाम साधारण नहीं है, भूपेंद्र चौधरी वर्तमान में भारतीय जनता पार्टी के संकटमोचक ही हैं, क्योंकि जब 2022 के चुनाव विधानसभा के होने थे उसके पहले ही पिछले साल आपको बता दूं कि किसान आंदोलन जो कि एक साल लगभग चला था, उसके चलते जब लखीमपुर में तिकुनिया कांड हुआ था, उसके चलते जो खासी नाराजगी थी और वो नाराजगी इस कदर हो, हो गई थी कि लग रहा था कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इस बार भारतीय जनता पार्टी को कड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि एक तरफ किसान आंदोलन तो दूसरी तरफ लखीमपुर तिकुनिया कांड। पर जो bjp के संकटमोचक भूपेंद्र चौधरी ने अपने अनुभवों का, अपनी निष्ठा का और अपनी जिम्मेदारी को पूर्णतः वहन करते हुए पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो नुकसान था उसको काफी हद तक कम कर दिया। पर चूंकि ये अंदाज भी लगाया जा रहा है कि चुनाव 2024 का है और जिस तरह से वहां पर राष्ट्रीय लोकदल को सीटें मिली हैं विधानसभा चुनाव में, जिस तरह वहां सपा और रालोद का गठबंधन है, तो कहीं ना कहीं bjp का अपनी रणनीति है कि वहां पर नुकसान ना हो। और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चूंकि वो क्षेत्रीय मंत्री और क्षेत्रीय अध्यक्ष की कमान संभाल चुके हैं, इसलिए उन्होंने भूपेंद्र चौधरी पर पुनः भरोसा दिखाते हुए उनको प्रदेश भाजपा की कमान सौंपी है। भूपेंद्र चौधरी जैसा नाम वैसा काम, क्योंकि जाट समुदाय के नेता हैं, अच्छी पकड़ है, जनप्रिय नेताओं में गिनती है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से आते हैं। ये मैं आपको उनके प्रदेश बनने के मायने बता रहा हूं। और सा, सा, साथ ही साथ एक, एक महत्वपूर्ण बात यह है कि भूपेंद्र चौधरी ने डैमेज कंट्रोल किया, किसान आंदोलन का जो डैमेज था कंट्रोल उसको कम किया, साथ ही साथ महत्वपूर्ण पदों पर जिम्मेदारी निभाई और छवि इतनी निष्पक्ष और बेदाग कि जब 2016 में पहली बार विधान परिषद सदस्य बने थे तब भी उनको 17 में जब सरकार आई थी तो आने के दो साल के बाद 19 में उनको पंचायती राज मंत्री बनाया गया। बड़ी यहाँ उनकी उपलब्धि थी। और जब दोबारा सरकार कार्यकाल में आई, सैंतीस साल पुराने मिथक को तोड़कर जब bjp दोबारा सत्ता में आई तो योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल में, जो कि पहले से ज़्यादा सक्रिय कार्यकाल है, उसमें भी उनको वही जिम्मेदारी दी गई, क्योंकि उन्होंने पहले कार्यकाल में भी अपनी जिम्मेदारी को बहुत बेहतर तरीके से निभाया था।
और साथ ही साथ अभी हाल में ही आपने देखा कि आजमगढ़ और रामपुर के जो उपचुनाव हुए थे, भाई रामपुर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आता है और वहां पर और लोकसभा चुनाव जब रामपुर और आजमगढ़ में हुआ तो ये प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया था। और वहां पर घनश्याम लोधी जब भारतीय जनता पार्टी से उतरे थे तो कहा जा रहा था कि नए चेहरे हैं और कैसे सामंजस्य बैठेगा और कैसे ये सपा के आसन रजा को हरा पाएंगे। पर तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए वो रामपुर जहां पर मुस्लिम बाहुल्य जनसंख्या है, वहां पर चमत्कार करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने घनश्याम लोधी को विजयी बनाया और इसके पीछे भी भूपेंद्र चौधरी की बहुत अहम भूमिका रही। अगर भूपेंद्र चौधरी के हम पुराने जीवन की बात करें तो bjp से उनका जुड़ाव लगभग लगभग इकतीस साल पुराना है। उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी और कल आप देख लीजिए कि उन्नीस सौ इक्यानवे में ज्वाइन करने के बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में ही उनको लोकसभा चुनाव के लिए मौका मिल गया। संभल से वो मुलायम सिंह यादव के खिलाफ चुनाव लड़े और हालांकि वो हार गए, पर बड़ी उपलब्धि है, एक में जुड़े और आठ साल बाद आपको लोकसभा चुनाव के लिए मौका मिल गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी उनके पास पद रहे वो बहुत ही समझदारी के साथ, निष्ठा के साथ और जिम्मेदारी के साथ उन्होंने निभाए हैं। भूपेंद्र चौधरी वो नाम नहीं है जो केवल भाजपा से जुड़ने के कारण प्रसिद्ध है। भूपेंद्र चौधरी वो नाम है जिसकी अपनी छवि है और जाट समुदाय में बड़ा चेहरा के रूप में उनका नाम लिया जाता है। ये नाम उनका बड़ा है, तभी उन्होंने किसान आंदोलन के बावजूद, लखीमपुर के तिकुनिया कांड होने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी को पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उतना नुकसान नहीं होने दिया जितनी की उम्मीद भारतीय जनता पार्टी खुद सोच रही थी। कि जिस तरह से samajwadiparty का और सपा का, samajwadiparty का और रालोद का गठबंधन हुआ था, तो ये बात स्पष्ट मानी जा रही थी कि उत्तर, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में bjp को तगड़ा नुकसान होने वाला है, पर उस नुकसान को एक संकटमोचक की तरह भूपेंद्र चौधरी ने कम करते हुए बहुत कम सीटों पर खत्म कर दिया। क्योंकि जो भूपेंद्र चौधरी हैं, भूपेंद्र चौधरी अपने नाम के माध्यम से एक संदेश उनका हमेशा रहा है, निष्पक्ष छवि, बेदाग छवि, अपने संगठन और अपने काम के प्रति उनकी लगन स्पष्ट बताती है कि वो एक सामान्य नेता नहीं है। क्योंकि ये पहले कार्यकाल में पंचायती राज मंत्री में बने, दूसरे कार्यकाल में वही पोजीशन मिली। क्योंकि अमूमन देखा जाता है कि जो कार्यकाल पहला रहता है उसके बाद दूसरा कार्यकाल लमसम लमसम वो नहीं मिलता है जिसकी हम उम्मीद लगाए रहते हैं। पर काम इतना, निष्ठा ऐसी और जिम्मेदारी को इस तरह बयान किया कि उसी पद पर दोबारा मोहर लगाई गई। और अब यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा फैसला लेते हुए उनको प्रदेश अध्यक्ष बना दिया।
मायने क्या है? मायने ये है कि भूपेंद्र चौधरी की छवि और काम केवल के भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश नेतृत्व नहीं, बल्कि केंद्रीय नेतृत्व भी उनके कामों को परखा है और जानता है, तभी अमित शाह के और के बड़े करीबी माने जाते हैं। अमित शाह के साथ उनकी बातचीत होती रहती है, अमित शाह के साथ उनका सामंजस्य बेहतर है। तो वहीं अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश के पूर्व संगठन महामंत्री जो कि अब भारतीय जनता पार्टी में राष्ट्रीय महासचिव बना दिए गए हैं, सुनील बंसल, उनके भी बड़े करीबी रिश्ते भूपेंद्र चौधरी से रहे हैं, क्योंकि संगठनात्मक ढांचा भी उन्होंने तैयार करने में बड़ी मदद की है। और साथ ही साथ जिस तरह से उनकी एक खासियत है कि किस तरह हमको आगे काम करना है, किस तरह हमको आगे लोगों को बढ़ाना है, किस तरह जात समुदाय को एक बेहतर संदेश देना है कि भारतीय जनता पार्टी ही वो पार्टी है जो कि सबका साथ सबके विकास को लेकर चलती है और सभी वर्गों के लिए काम करती है। हालांकि जब उनके इनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया तो तमाम तरह की बातें विपक्ष के द्वारा आरोप लगाए गए कि भारतीय जनता पार्टी जातिगत समीकरण को साधने का प्रयास कर रही है और जाट लैंड में जो नुकसान हुआ है उसकी पूर्ति के लिए भूपेंद्र चौधरी को यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। तो एक बात तो स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी में अगर जातिगत समीकरण को आप आरोप प्रत्यारोप का एक माध्यम बना लिए हैं, एक बिंदु बना लिए हैं, तो आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी में सभी वर्गों को समय समय पर प्रतिनिधित्व मिलता है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर 2012, 13, 14 में जो 14 का चुनाव था तो लक्ष्मीकांत वाजपेयी की अगुवाई में जीता गया था। 2017 की बात करें तो, तो केशव प्रसाद मौर्य की अगुवाई में जीता गया। 2019 की बात करें तो यहाँ पर महेंद्र नाथ पांडे थे और 2022 की बात करें तो यहाँ पर स्वतंत्र देव सिंह थे। तो यहाँ पर जो व्यवस्था है, यहाँ पर केवल ब्राह्मण वर्ग तक, यहाँ केवल दलित वर्ग तक सीमित नहीं है, यहाँ सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलता है, चाहे वो महेंद्र नाथ पांडे हो, चाहे लक्ष्मीकांत वाजपेयी हो, चाहे केशव प्रसाद मौर्य हो और चाहे स्वतंत्र सिंह हो। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि अभी हाल में ही देश में जो राष्ट्रपति चुनाव हुआ है उसमें भारतीय जनता पार्टी गठबंधन द्वारा देश के आदिवासी समाज की महिला द्रौपदी मुर्मू को देश का प्रथम नागरिक होने का सम्मान दिया गया है, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो इसको जाति का समीकरण कहना ठीक नहीं है। यहाँ पर आप ये बता सकते हैं कि हम समय समय पर सभी जातियों को प्रतिनिधित्व करने का मौका देते हैं, क्योंकि यहाँ पर व्यवस्था केवल ये नहीं कि यहाँ पिता पुत्र संस्कृति है और अगर पिता अध्यक्ष बना है तो बेटा भी अध्यक्ष बनेगा, ऐसा समीकरण यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर उठ के कार्यकर्ता भी आगे जाकर बेहतर काम के आधार पर, बेहतर परफॉर्मेंस के आधार पर, बेहतर जिम्मेदारी निभाने के आधार पर, निर्वाह करने के आधार पर आने वाले समय में जिलाध्यक्ष, मंडल अध्यक्ष और मुख्यमंत्री तक बन सकता है। ऐसी व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी में लागू है।
क्योंकि ये भी जो मैं आपको नाम बता रहा हूं भूपेंद्र चौधरी, क्योंकि ये भी मुरादाबाद से जिलाध्यक्ष रहे हैं, मुरादाबाद पश्चिमी उत्तर प्रदेश से क्षेत्रीय मंत्री रहे हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से क्षेत्रीय अध्यक्ष रहे हैं, विधान परिषद सदस्य रहे हैं, कैबिनेट मंत्री रहे हैं। अब इनको बड़ा पद देते हुए यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। और ये रणनीति, ये व्यवस्था, ये सामंजस्य, ये एक जो दृष्टिकोण है वो केवल केवल भारतीय जनता पार्टी के द्वारा ही स्थापित किया गया है। सबका साथ सबके विकास के आधार पर चलते हैं तो ये सबको सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व देने का काम करते हैं, क्योंकि तमाम कयासों को दरकिनार करते हुए न दलित वर्ग से, न पिछड़े वर्ग से और ना ही ब्राह्मण वर्ग से इस बार प्रदेश अध्यक्ष चुना गया है। इस बार प्रदेश अध्यक्ष जाट समुदाय से चुना गया है। और ये साफ संदेश है कि इस बार जो दो हज़ार चौबीस का चुनाव है वो बड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर सपा और रालोद के गठबंधन को चुनौती देने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपने संकट मोचक यानी भूपेंद्र चौधरी को खड़ा कर दिया है। अब दो हज़ार चौबीस का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि यहाँ पर बात अब जाट समुदाय के दो नेता के बड़े बीच में हो गई है, क्योंकि जो कि रालोद के नेता जयंत चौधरी भी जाट समुदाय के बड़े नेता के रूप में माने जाते हैं, तो वहीं भूपेंद्र चौधरी जो अपनी जिम्मेदारी, निष्ठा और कुशल नेतृत्व के कारण आने वाले समय में रालोद के लिए भी एक परेशानी पैदा करते नजर आएंगे। आने वाले समय में जो चौबीस का चुनाव है, उस चुनाव में भूपेंद्र चौधरी की भूमिका क्या रहती है वो फिलहाल वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है कि भूपेंद्र चौधरी को प्रदेश अध्यक्ष बनाकर भारतीय जनता पार्टी ने एक बात स्पष्ट कर दी है कि हम केवल केवल जातियों के प्रभाव के व्यवस्था से हम अपने अध्यक्ष को नहीं बनाते हैं कि अगर ब्राह्मण जाति ज़्यादा है और अगर दलित वर्ग ज़्यादा है तो उनको हम बनाएं और ब्राह्मण वर्ग कम है तो उनको ना बनाएं, ऐसी व्यवस्था नहीं है। यहाँ पर समय समय पर सभी लोगों को प्रतिनिधित्व देने का काम किया जाता है और यही व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी में लागू है। क्योंकि स्पष्ट हो चुका है कि यहाँ पर समय समय पर अगर आप अलग अलग जातियों को प्रतिनिधित्व देंगे तो निश्चित रूप से जाति समीकरण तो बेहतर रहेगा और साथ ही साथ साथ ही साथ ये व्यवस्था भी लागू रहेगी कि एक स्पष्ट स्पष्ट संदेश भी जनता को जाएगा कि हम बेहतर काम करते नजर आ रहे हैं। अगर हम सबका साथ सबके विकास की बात करते हैं तो समय तो समय समय पर हम सभी वर्गों को यहाँ प्रतिनिधित्व देने के लिए तैयार रहते हैं। कभी लक्ष्मीकांत वाजपेयी रहेंगे तो कभी कभी केशव प्रसाद मौर्य भी रहेंगे, कभी महेंद्र पांडे भी रहेंगे, तो कभी स्वतंत्र देव सिंह रहेंगे, तो कभी भूपेंद्र चौधरी भी रहेंगे, जो कि भारतीय जनता पार्टी का एक मनोदशा को स्पष्ट कर देते हैं कि जो हम कि जो हम करते हैं वो हम बोलते हैं और हमारा सबका साथ सबका विकास का जो नारा है उसको हम लगातार पूरा करते चले आ रहे हैं। और आने वाले समय में जिस तरह से लगातार यहाँ फेरबदल हो रहे हैं, यहाँ पर रणनीति बन रही है, तो विपक्ष के लिए चुनाव बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि विपक्ष अभी तक कई दल तो ऐसे जहां पर अभी तक प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान भी नहीं हुआ है। चाहे कांग्रेस की बात करें, अगर आम आदमी पार्टी की बात करें जो कि मुख्य विपक्ष की भूमिका को बता रही है कि हम बहुत सक्रिय हैं, वहाँ पर भी फिलहाल सभाजीत सिंह केवल कार्यवाहक प्रदेश अध्यक्ष के रूप में काम कर रहे हैं और samajwadiparty ने जहां पर नरेश उत्तम पटेल को ही बना के रखा है। तो आने वाले समय में क्या फेरबदल होगा, bjp नई रणनीति के साथ नए प्रदेश अध्यक्ष का किस तरह काम करेगी और 2024 का जो चुनाव है वो कितना महत्वपूर्ण होने वाला है, ये वक्त बताएगा। पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अब अन्य दलों की राह सामान्य नहीं होने वाली, क्योंकि भूपेंद्र चौधरी प्रदेश अध्यक्ष के रूप में अपनी कमान संभाल चुके हैं और अब वो जाट समुदाय के बड़े नेता के रूप में स्थापित हो चुके हैं और निश्चित रूप से उनका जो प्रभाव है, उनकी जो क्षमता है, उनकी जो जनाधार है, वो आने वाले समय में 2024 के चुनाव को बहुत दिलचस्प बनाने वाला है। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दी जाए नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।